आज देश की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू पटना पहुंच रही हैं। चौथे कृषि रोड मैप 2023-2028 को लेकर शुभारंभ करेंगी और पटना के गांधी मैदान स्थित बापू सभागार में है जो यह कार्यक्रम आयोजित होगा। इस वक्त हम एनडीए सरकार में जो कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सर थे, हम उन्हीं से बात करेंगे। सर, ये चौथा कृषि रोड मैप जो आज महामहिम के द्वारा जो शुभारंभ किया जा रहा है, ये कितना जो है वो बिहार के लिए फ़ायदेमंद होगा?
देखिए, कृषि रोड मैप तो हम लोग जब साथ में थे उसमें हम भी काम किए हैं और हम लोगों ने भी एक्सरसाइज किया है। और ये जो चौथा कृषि रोड मैप है, इसको आगे बढ़ाने में और इसके निर्माण में हम लोगों के भी हाथ है। हम लोग उसमें काम किए हैं, रहे उस समय हम एग्रीकल्चर मिनिस्टर थे और हम लोग काम किए हैं। कृषि रोड मैप अभी अपना हम लोगों के हिसाब से मूर्त रूप ले चुका है और माननीय राष्ट्रपति जी आ रही हैं, उनके द्वारा उसका शुभारंभ होगा, उसकी घोषणा होगी। स्वागत है उनका। और किसानों के हित में जो है उसको देखा जाए क्या क्या होता है। हम लोगों ने तो जो सुझाव दिया था और मत मत था हम लोगों का, ये जो मिलेट है, मोटे अनाज, उन मोटे अनाजों को और उसका उत्पादन हो, किसान उनका उस उत्पादन में लगे तो उसके लिए प्रोत्साहित करना और बड़े पैमाने पर किसान मोटे अनाजों की भी खेती करें। एक तो वो पौष्टिक है, दूसरे वो किसानों की जो इकोनॉमी है, जो आर्थिक स्थिति है, उसको भी सुदृढ़ करने में अत्यंत मददगार है। और तीसरा जो सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि कम पानी में भी और कम समय में मोटा अनाज का उत्पादन होता है, उसकी खेती होती है। तो अब तो पानी भी कम पड़ रहा है, तो उस लिहाज से भी मोटे अनाज की खेती किसानों के लिए सुगम और आसान, स्वास्थ्यवर्धक और आर्थिक दृष्टि से भी मजबूत करने वाली ये खेती, इसको हम लोगों ने प्राथमिकता के साथ विकसित करने का और किसानों को प्रोत्साहित करने का, उस रोड मैप में लाने का हम लोगों ने प्रयत्न किया था। पता नहीं इन लोगों ने क्या किया है, इनकी प्राथमिकताएं, सरकार बदलती हैं तो प्राथमिकताएं भी बदल जाती हैं।
अब उनकी प्राथमिकता है कि नहीं है, अब वह तो देखने की बात होगी।
सर, प्राथमिकता इतनी बदल जाएगी कि नेता प्रतिपक्ष को जो है इस कार्यक्रम में नहीं बुलाया जा रहा है।
देखिए, ये बात, ये सवाल तो नहीं पूछना चाहिए आपको, इसलिए नहीं पूछना चाहिए कि वो पंद्रह अठारह साल से मुख्यमंत्री हैं, तो उनको जानना चाहिए सबको। इस राज्य के मुख्यमंत्री रहे लंबे समय तक, घोर व्यक्तिवादी हैं, वो अपने अतिरिक्त किसी को कुछ जानते ही नहीं। जो कुछ किया हमने किया, शायद यह भी किसी दिन कह दें कि यह धरती मेरे कारण है और इस धरती को भी पैदा हम ही ने किया है, कह सकते हैं। उनकी सोच है ऐसी। तो बिना प्रतिपक्ष का भी लोकतंत्र चलेगा, संसदीय प्रणाली चलेगी, ये उनका मानना है, क्योंकि नीतीश कुमार सब कुछ चलाने में काफ़ी है और वो स्वयं बहुत काफ़ी हैं। इसलिए नेता प्रतिपक्ष की ज़रूरत क्या है? संसदीय प्रणाली जो स्थापित है पहले हमारे आ, उन महान पूर्वजों ने, और यह लोकतंत्र की जननी है बिहार या धरती, उन लोगों ने जो स्थापित किया है प्रणाली, वह प्रणाली अगर उसके बिना यहाँ चल सकती है, काम कर सकती है, तो बिना प्रतिपक्ष का तो नीतीश कुमार कर सकते हैं। ये उनकी क्षमता है और उनकी क्षमता पर हम सबको प्रसन्न होना चाहिए।
तो सर, ये क्षमता जब आप लोग एनडीए सरकार में थे तो उस समय तो नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव है, बाकायदा उनको न्योता गया था, वो शामिल भी हुए थे।
वो देखिए, उनकी मर्जी, मैंने कहा ना, उनकी मर्जी है ना, अपनी मर्जी चलाते हैं। मैं हूँ सब कुछ, मैं जो चाहूँगा करूँगा और मैं जो करूँगा वो ठीक करूँगा, बाकी जो दूसरे कुछ भी कहेंगे, सलाह देंगे, वो सब गलत होगा। तो ऐसा मानने वाला व्यक्ति क्या कहा जाता है? हम हम उस संज्ञा से विभूषित नहीं करना चाहते।
सर, एक और जो बात, जो जब आप लोग की सरकार बिहार में गई, महागठबंधन की सरकार बनी थी, तो उस समय सुधाकर सिंह जो वो कृषि मंत्री बने थे, उन्होंने काफ़ी कुछ कृषि रोड मैप को लेकर जो है वो आपत्ति जताई थी और उसके बाद उनकी जो है मंत्रालय और उनका जो मंत्री पद है वो चला गया था।
देखिए, सुधाकर सिंह का विषय कुछ दूसरा था, यही विषय नहीं है। वो लालू जी के परिवार से ही और उनकी आवाज़ निकलती थी, और आज भी जो आवाज़ निकलती है वो लालू जी के परिवार से निकलती है। कृषि रोड मैप से उनका क्या सरोकार, और किसानों के हित से भी कोई सरोकार नहीं था उनके विरोध का। लालू परिवार क्या चाहता है, तो उसका वो प्रकटीकरण करने वाले उनका माउथ पीस थे। तो वो नीतीश जाने और सुधाकर जी जाने, उसमें दूसरे को बोलने का कोई स्कोप तो है नहीं और सब जानते हैं, सब जग जाहिर है कि मामला क्या था।
तो आज जो है जिस तरह से चौथे कृषि रोड मैप को लेकर महामहिम राष्ट्रपति पटना पहुंच रही हैं और 2023 से लेकर 2028 तक बिहार का जो कृषि रोड मैप जो है वो तैयार हो गया है। अब देखना होगा यह कृषि रोड मैप बिहार को कितना उन्नत और समृद्ध बनाता है। Samachar Plus के लिए पटना से मणिभूषण।